Good morning to all. KP online nursing classes के अंदर आपका हार्दिक स्वागत है। community health nursing के अंदर फिल इन द ब्लैंक्स वाला जो पैटर्न चल रहा है, उसको आगे <clears throat> आज जो पढ़ेंगे, जो सेट नंबर फोर पढ़ेंगे। कौन सा सेट नंबर फोर पढ़ेंगे? प्रीवियस क्लास के अंदर जो सेट थ्री पढ़ा था, आज जो पढ़ रहे हैं वो सेट फोर पढ़ रहे हैं। उसके अंदर टेन क्वेश्चन के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट है, देखिएगा। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की स्थापना गाँव पर होती है, यानी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र C S C C S C पे कितने गाँवों पे होती है? तो हम आपको प्रीवियस क्लास के अंदर भी बताया है कि हंड्रेड जो विलेज होते हैं उस पर एक सी एस सी का स्थापित की जाती है। ठीक है, तो इसका आंसर रहेगा वो रहेगा हंड्रेड। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों की स्थापना कितने गाँवों पे होती है? हंड्रेड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो के अंदर लिखा हुआ है योग्य दंपति की एज होती है, है ना। योग्य दंपति का मतलब है eligi eligible couple, eligible C O P L E, eligible couple की जो एज होती है वो कितनी होती है उसके बारे में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके ऊपर स्टार लगा दीजिए। क्या लगाना है? स्टार लगाना है। योग्य दंपति की एज होती है को कितने साल से कितने के बीच में होती है? तो 15 से लेकर के 44 वर्ष के बीच में जो होते हैं उसको बोलते हैं एलिजिबल कपल। देखो यहाँ पे डिफरेंस बहुत कम है इसके अंदर और इसके अंदर। तो उसकी एज की बात करें तो वो है fifteen to fifteen to forty four या फिफ्टीन टू फोर्टी फाइव, ये आपको ध्यान में रखना है। अब देखिएगा एलिजिबल कपल की डेफिनेशन क्या है। देखिए डेफिनेशन की बात करें, eligible couple is refer to the currently married couple, currently married couple where in the age of the wife is the age group of forty fifteen to forty four year, है ना। Fifteen to forty four year के बीच में जो करंटली मैरिड पर्सन होना चाहिए, कपल होना चाहिए। और ये जो एज है एलिजिबल कपल की एज है fifteen to forty four year, जिसको बोलते हैं चाइल्ड बियरिंग एज। तो जो वुमेन है उसकी एज कितना होना चाहिए, फिफ्टीन टू फोर्टी फोर, इस ये इसका डेफिनेशन है। Next question number three, question number three, vitamin D की कमी से होता है। विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है उसके बारे में। विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन डी की कमी से, विटामिन डी की कमी से कौन सा होता है? रिकेट्स, है ना। यहाँ पे स्कर्वी लिखा हुआ है, बेरी बेरी लिखा हुआ है और रिकेट्स लिखा हुआ है। तो विटामिन डी की कमी से क्या होगा? रिकेट्स होगा।
Vitamin B one, vitamin B one जो थियामिन होता है उसकी कमी से होता है बेरी बेरी। और विटामिन सी की कमी से, विटामिन सी की कमी से क्या होता है? स्कर्वी रोग होता है। Next question number, vitamin A की कमी से होता है, विटामिन ए की कमी से रोग होता है वो है नाइट ब्लाइंडनेस, नाइट ब्लाइंडनेस, तो नाइट ब्लाइंडनेस होता है जिसको बोलते हैं रतौंधी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुरक्षित प्रसव के लिए लागू किया गया है। सुरक्षित प्रसव के लिए सेफ मदरहुड सेफ जो डिलीवरी है उसके लिए जननी सुरक्षा योजना, जननी सुरक्षा योजना लागू किया गया है। कौन सा क्या किया गया? जननी सुरक्षा योजना। माँ के पहले दूध है ना, माँ का पहला दूध है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं कोलोस्ट्रम। क्या बोलते हैं? कोलोस्ट्रम बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मम्स एक रोग है, मम्स एक वायरस है, क्या है? मिक्सो वायरस है ना, मम्स एक क्या है? मिक्सो वायरस है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंगनवाड़ी केंद्र में दिवस मनाया जाता है। आंगनवाड़ी केंद्र पे जो बचपन दिवस मनाया जाता है। देखिएगा आंगनवाड़ी के अंदर जो बचपन दिवस मनाते हैं। शिशुओं के स्वास्थ्य के लिए अब हर माह है ना, मतलब महीने की जो पाँच तारीख है आंगनवाड़ी केंद्रों पर बचपन दिवस मनाया जाता है। और ये बचपन दिवस मनाने का कारण क्या है कि इस पे अंदर बचपन दिवस मनाया जाता है, इसमें नवजात शिशुओं के साथ उनकी माताओं, गर्भवती महिलाओं भी शामिल होगी, शामिल होगी। उनकी पोषण के साथ साथ सफाई और सेहत के लिए जरूरी जानकारी दी जाएगी। तो ये इसके लिए मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर लिखा हुआ है कि अप्रशिक्षित बच्चों का ड्यू नहीं, अप्रतिरक्षित बच्चों का ड्यू लिस्ट बनाती है। कौन बनाती है? मतलब जहाँ पे टीकाकरण नहीं हुआ है उसका जो ड्यू लिस्ट बनाती है वो कौन बनाती है? वो बनाती है ए एन एम बनाती है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दस नंबर, पी एच सी के व्यवस्थापक को क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं हेल्थ मैनेजर। क्या बोलते हैं? Health manager. तो आज इतना ही क्वेश्चन जो दिया हुआ है उसके बारे में। नेक्स्ट कल और पढ़ेंगे। धन्यवाद।